आज हम बनाने जा रहे हैं सुपर टेस्टी हेल्दी गोंद का लड्डू, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है और इसे बनाना बहुत आसान होता है। इसे बनाकर आप स्टोर कर एक से दो महीने के लिए रख सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं एक कढ़ाई पे यहाँ पे गाय का शुद्ध देसी घी गर्म कर रही हूँ और यहाँ पर डाल देती हूँ अखरोट। अखरोट को हम अच्छे से भून के निकाल लेंगे और ऐसे ही सभी ड्राई फ्रूट को, जैसे कि बादाम, काजू, सभी को हम इसमें हल्का हल्का भून के निकालेंगे। अगर आप चाहें तो बिना घी के भी इसे रोस्ट कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करना है तो घी पे ही अच्छे से भूनिए और अगर कम दिन के लिए बना रहे हैं, एक महीने दो महीने के लिए, तो आप इसे सूखा कढ़ाई में भी भून सकते हैं कम घी में, बिना घी के। तो यहाँ पर सभी को हम अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं और ये देखिए बादाम को भी अच्छे से रोस्ट कर लीजिए, एकदम फूट जाए उसका दाना उस टाइप से। और इसी में अब हम डाल देते हैं चिरौंजी दाना। तो चिरौंजी दाना को भी हल्का सा भून लीजिए और इसे भी हम निकाल लेते हैं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे मखाना, इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। इसे आप एक बार अच्छे से रोस्ट करने के बाद ऐसे हाथों से दबा कर देखिए, अच्छे से रोस्ट हो जाता है तो टूट जाता है, तो अच्छे से रोस्ट हो गया है, नहीं हो नहीं टूटता है तो उसे और अच्छे से रोस्ट कीजिए। और यह है पिस्ता और यहाँ पर छुआरा, जिसका हम बीज निकाल कर इसे भी हम हल्का सा घी में भून रहे हैं और थोड़ा सा किशमिश, सभी चीज़ को अच्छे से ग्राइंड कर भून लेना है। और उसके बाद जब घी जो बचेगा उसमें हमने थोड़ा सा गेहूं के आटे को भी अच्छे से भून लिया था, लाल होते तक, उस उसका कलर अच्छे होते तक। अब उसके बाद सभी को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो सभी की ड्राई फ्रूट है उसे अलग अलग ग्राइंड कीजिए, जैसे कि काजू को अलग, बादाम को अलग, अखरोट को अलग, सभी को अलग अलग आपको ग्राइंड करके सभी को एक साथ मिला लेना है। तो एक बर्तन में सभी को मिलाते जाइए ऐसे ग्राइंड कर करके। तो सभी जितने भी ड्राई फ्रूट को हमने जो ड्राई रोस्ट किया दोस्तों, सभी को अच्छे से हम इसमें मिला लेते हैं ग्राइंड कर करके। तो देख सकते हैं सभी का पाउडर बना बना कर मैं एक के बाद एक सभी को यहाँ पे मिलाते जा रही हूँ। तो किशमिश, छुआरा और सभी चीज़ को। और यहाँ पर एक नारियल का गोला लीजिए, गोला लीजिए, पर नारियल का पाउडर नहीं लेना, आपको गोला ही यूज़ करना है, वही ज़्यादा हेल्दी रहता है। तो गोले को कद्दूकस करके इसमें आप उसे भी एक, एक गोले के लगभग आपको मिला देना है। और यहाँ पर कुछ और जा रही हूँ, जैसे कि हल्दी पाउडर है, तो ये हल्दी जो दोस्तों नॉर्मल हल्दी नहीं है, ये लकादोंग हल्दी एक आता है वो डाल रही हूँ। यहाँ पर सोंठ का पाउडर डाल रही हूँ, या अश्वगंधा चूर्ण है, और थोड़ा सा हम यहाँ पे डाल देंगे सफ़ेद मिर्च का पाउडर, जैसे कि काली मिर्च होता है वैसे एक सफ़ेद मिर्च होता है, वो ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और यहाँ पर डाल देते हैं अश्वगंधा चूर्ण। तो सभी को मिलाने के बाद हम अच्छे से देखिए मिला लेते हैं। और यहाँ पर देखिए नारियल का गोला को भी कद्दूकस करके इसे भी मैं अच्छे से मिला देती हूँ। तो जितना ज़्यादा ड्राई फ्रूट आप यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा आपका लड्डू जो है हेल्दी बनेगा। जो भी ड्राई फ्रूट आपको मिलता है सभी चीज़ इसमें डाल दीजिए और सभी को ऐसे ही आपको मिला देना है। अब जितना आपका ये पाउडर हो रहा है उसको देख लीजिए कितना हो रहा है, उतना ही आपको गुड़ ले लेना है। एक साइड में जैसे थाली में रख लीजिए पाउडर को और दूसरे साइड में गुड़ ले लीजिए और सभी को अच्छे से मिला लीजिए। अगर आप कम मीठा पसंद करते हैं तो गुड़ को थोड़ा सा कम कर सकते हैं। और इस सभी को मिलाने के बाद इसे आप अगर आपको ऐसे दरदरा आपको लड्डू खाना है तो गर्मा गर्म घी करके थोड़ा सा गर्म करके इसमें डालिए और उसके बाद अच्छे से मिलाकर लड्डू बांध लीजिए। और अगर आपको घी कम यूज़ करना है तो आप इस जो हमने मिला के रखे थे उसे एक बार आप फिर से ग्राइंडर जार में डालकर ग्राइंड कीजिए और उसके बाद आप लड्डू बांध लीजिए, तो बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाता है। तो देखिए बहुत ही आसानी से लड्डू जो है बन जाता है। अगर नहीं बनता है तो थोड़ा सा घी गरम गरम करके फिर से आप डाल सकते हैं और देसी शुद्ध घी ही यूज़ कीजिए तो और भी ज़्यादा हेल्दी रहेगा, पैकेट वाला घी यूज़ ना करें। तो सभी को मैं ऐसे लड्डू बांध कर देखिए रखते जा रहे हैं।
तो जो भी सामान मैं यहाँ पे इस्तेमाल की हूँ दोस्तों, उसे मैं यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। जैसे कि इसमें बताने में कुछ छूट भी गया होगा तो आप वहाँ पे लिस्ट से देख सकते हैं। तो चलिए हम अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।